आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। बिहार विधानमंडल का शीतकालीन सत्र आज से शुरू हो गया है। बता दें कि एक तरफ सरकार की ओर से तैयारियां कर ली गई है, वहीं विपक्ष भी सरकार से सवालों का जवाब जो है मा-, मांगने को लेकर जो है कहीं ना कहीं विपक्ष आक्रामक रुख अपनाए हुए है। वहीं बिहार vidhan parishad की अगर हम बात करें तो वहीं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi जो है पहुँच चुकी हैं। आप तस्वीरों के माध्यम से भी देख रहे होंगे। आपको बताते हैं कि देखिए किस तरह से बिहार विधान मंडल का शीतकालीन सत्र का जो है वह तैयारियां की गई है। बता दें कि शीतकालीन सत्र का आज, आज से जो है शुरुआत हो गया है और सत्र के दौरान जो है कुल पाँच बैठकें होने वाली है। इस दौरान सरकार कई विधेयक भी पास कराएगी और छह नवंबर से शुरू होकर जो है यह दस नवंबर तक चलने वाले शीतकालीन सत्र के दौरान जो है विपक्षी दल सरकार को विभिन्न मुद्दों को पर जो है वह घेरने, घेरने को काम करेगी। वहीं जातीय जनगणना और शिक्षक बहाली को लेकर सत्र जो है हंगामेदार देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो है शिक्षक बहाली का मुद्दा भी उठाने, उ-, उठाया जाएगा विपक्ष के द्वारा। वहीं विपक्ष की ओर से जो है दोनों मुद्दों, दोनों मुद्दों पर जो है हंगामे करने की बात कही जा रही है। वहीं दूसरी तरफ जो है दोनों मुद्दों को सत्ता पक्ष अपनी उपलब्धि बता रहा है। बता दें कि विधानमंडल का शीतकालीन सत्र हंगामेदार होने का आसार है। विपक्ष विभिन्न मुद्दों पर सरकार को घेरने की रणनीति बना रहा है। तो वहीं खासकर बिहार के जातीय जनगणना और शिक्षक बहाली के मुद्दे को लेकर मुख्य विपक्षी दल जो है bjp के साथ जो है शामिल दल एनडीए में शामिल दल जो है सरकार को घेरने का काम कर सकती है। विपक्षी दल जो है जातीय जनगणना और शिक्षक बहाली में गड़बड़ी का आरोप सरकार पर लगा रहा है। तो दूसरी तरफ आर्थिक आपराधिक घटनाओं और आर्थिक सर्वेक्षण के जो आंकड़े हैं उसको भी लेकर जो है उजागर करने की बात कह रही है। वहीं सत्र को लेकर दोनों पक्ष अपनी अपनी रणनीति बना रही है। तो जातीय जनगणना की रिपोर्ट आने के बाद जो है विधानमंडल का यह सत्र पहला होगा। और विभागीय सूत्रों के अनुसार जो है बता दें कि जातीय जनगणना की विस्तृत रिपोर्ट के अंतर्गत राज्य के लोगों की औसत आय, उनका शैक्षणिक स्तर, कितने लोग नौकरी और कितने कृषि से अपना जो है जीवन यापन करते हैं इत्यादि आदि जानकारियाँ जो है वह सामने आ सकती है। और प्रवासी बिहारियों के बारे में भी सूचना जो है इसमें कही जा रही है। यानी कि कुल मिलाकर देखा जाए तो आज से जो शीतकालीन सत्र का शुरुआत हुआ है वह काफ़ी हंगामेदार शुरू दिन से ही देखने को मिल रहा है। वहीं आप तस्वीरों के माध्यम से भी देख रहे होंगे कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi जो है बिहार vidhan parishad पहुंचे, उन्हें किस तरह से स्वागत हो किया जा रहा है, गुलदस्ता देकर Rabri Devi का स्वागत किया जा रहा है। और वहीं विपक्ष हाथों में तख्ती लिए हुए सरकार पर लगातार सवाल खड़े कर, कर रहा है। तो देखने वाली विषय होगी कि यह सत्र जो है किस तरह का रहता है। और यही नहीं, Rabri Devi भी तमाम सवालों का जवाब जो है वह कहीं ना कहीं सदन में देगी, ऐसा आसार बताया जा रहा है, क्योंकि जिस तरह से bjp का भी जो काम है वह सब लोग देख रहा है, ऐसा जो है सरकार की तरफ से आरोप लगाया जाता रहा है। अब क्या कुछ सत्र के दौरान बातें निकलकर सामने आती है वह भी हम आप तक जरूर साझा करेंगे। इस पर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।